हेलो दोस्तों, आज Rana Classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बिहार के भूगोल के में नदियाँ एवं जलप्रपात के बारे में बताऊंगा। कृपया इसे पूरा देखें, जिससे बिहार के बीपीएससी प्री और सीडीपीओ फ्री में काफ़ी लाभदायक होगा। आने वाली परीक्षाएं हैं ये। तो शुरू करते हैं नदियाँ एवं जलप्रपात। बिहार के अपवाह प्रणाली को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। वो कौन है? हिमालय से निकलने वाली नदियाँ और प्रायद्वीपीय नदियाँ। तो कौन कौन दो भाग हो गए? हिमालय से निकलने वाली नदियाँ और प्रायद्वीपीय नदियाँ। तो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हिमालय से निकलकर उत्तरी मैदान में दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व की ओर बहती हुई गंगा नदी में मिल जाती है। तो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ क्या होती है? हिमालय से निकलकर उत्तरी मैदान में दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व की ओर बहती हुई गंगा नदी मिल जाती है। और हिमालय से निकलने वाली कौन कौन नदियों के अंतर्गत कौन सी नदियाँ हैं? घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला, बलान, कोसी, महानंदा इत्यादि। कौन कौन नदियाँ हैं हिमालय से निकलने वाली? घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला, बलान, कोसी, महानंदा इत्यादि नदियाँ हैं। प्रायद्वीपीय नदी पठारी के दक्षिण भाग से निकलकर उत्तर की ओर बहती हुई गंगा मिल जाती है। तो प्रायद्वीपीय नदी कहाँ से होती है? पठारी के, प्रायद्वीपीय नदी पठारी के दक्षिण भाग से निकलकर उत्तर की ओर बहती हुई गंगा मिल जाती है। तो प्रायद्वीपीय नदियों के अंतर्गत कौन कौन नदी आता है? कर्मनाशा, सोन, फल्गु, पंचाने, किऊल। तो कर्मनाशा, सोन, पुनपुन, फल्गु, पंचाने और किऊल इत्यादि नदियां हैं जो कि इससे आता है। गंगा की नदी की सहायक नदी कौन कौन आती है? उत्तर से मिलने वाली नदियां में सरयू, जिसको घाघरा भी कहते हैं, कोसी, महानंदा आदि आती है। तो गंगा नदी की सहायक नदी कौन है? उत्तर से मिलने वाली नदियों में सरयू, जिसको घाघरा भी कहते हैं, कोसी, महानंदा, ये सब आता है। गंगा की सहायक नदी में और कौन दक्षिण से मिलने वाली में कौन हो गया? कर्मनाशा, पुनपुन, फल्गु, मोहिनी, किऊल। तो दक्षिण से मिलने वाली जो गंगा की सहायक नदी कौन कौन है? कर्मनाशा, पुनपुन, फल्गु, मोहिनी, किऊल आदि। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो 2510 किलोमीटर। और बिहार में यह नदी कितने किलोमीटर प्रवाहित होती है? तो ये 445 किलोमीटर प्रवाहित होती है। गंगा नदी का ढाल कितना है? तीन इंच प्रति किलोमीटर की ओर है, पूरब है। तो गंगा नदी का ढाल क्या है? तीन इंच प्रति किलोमीटर की ओर पूरब में है।
घाघरा नदी की लंबाई लगभग कितना है? अस्सी किलोमीटर है। बिहार में है जो कि घाघरा नदी की लंबाई कितना है? अस्सी किलोमीटर है। बिहार में घाघरा नदी की ढाल कितना है? तीन इंच प्रति किलोमीटर दक्षिण की ओर है। तो बिहार में घाघरा नदी की ढाल कितना है? तीन इंच प्रति किलोमीटर दक्षिण की ओर है। घाघरा नदी का अपवाह क्षेत्र कहाँ है? सिवान एवं सारण में। पूछ आप समझ सकते हैं इसे कि घाघरा नदी का अपवाह क्षेत्र कहाँ है? सिवान और सारण में। घाघरा नदी बिहार के सबसे पश्चिमी नदी है। तो सब बिहार की सबसे पश्चिमी नदी पूछा जाए तो कौन होगी? घाघरा होगी। गंडक नदी की सहायक नदी कौन कौन है? काली गंडकी एवं नारायण गंडकी है। गंडक नदी की सहायक नदी कौन कौन हो गया? काली गंडकी एवं नारायण गंडकी हो गया। गंडक नदी की कुल लंबाई कितना है? 360 किलोमीटर टोटल है। और बिहार में कितना बहता है ये? 120 किलोमीटर। तो इसकी कुल लंबाई हो गई 360 किलोमीटर और बिहार में 120 किलोमीटर। गंडक नदी कहाँ बहती है? सारण, मुजफ्फरपुर एवं वैशाली में बहती है। गंडक नदी का अपवाह क्षेत्र कौन कौन है? सारण, मुजफ्फरपुर एवं वैशाली है। गंडक नदी सात नदियों के मिलने के बाद बनी है, अतः इसे सप्तगंडकी के भी नाम से जाना जाता है। तो गंडक नदी किससे बनी है? सात नदियों के मिलने से बनी, इसीलिए सप्तगंडकी भी कहा जाता है। पूछा जा सकता है सप्तगंडकी किस नदी को कहा जाता है? तो गंडक नदी को। गंडक नदी अन्नपूर्णा श्रेणी को काटकर गार्ज भी बनाती है। गंडक नदी क्या करती है? अन्नपूर्णा श्रेणी को काटकर गार्ज भी बनाती है। गंडक नदी भैंसा लोटन के पास बिहार में प्रवेश। गंडक नदी कहाँ प्रवेश करती है? भैंसा लोटन के पास। गंडक नदी पर कौन सा बैराज स्थित है? तो वाल्मीकि बैराज स्थित है। गंडक नदी पर कौन सा बैराज है? वाल्मीकि नगर बैराज किस नदी पर है? गंडक नदी पर। गंड बूढ़ी गंडक नदी का अपवाह क्षेत्र कौन है? चंपारण, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय एवं खगड़िया है। तो बूढ़ी गंडक का नदी का अपवाह क्षेत्र कौन हो गया? चंपारण, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय एवं खगड़िया है। बूढ़ी गंडक नदी कहाँ से निकलती है? हिमालय से निकलने वाली बिहार में गंगा की सहायक नदियों में सबसे लंबी नदी है। तो सबसे लंबी नदी सहायक नदी में कौन सी हो गई हिमालय से निकलने वाली बिहार में? वो है बूढ़ी गंडक। पहले बागमती नदी बूढ़ी गंडक नदी की सहायक नदी थी। पहले क्या थी? बागमती नदी की नदी बूढ़ी गंडक नदी की सहायक नदी थी, किंतु अब यह कोसी नदी की सहायक नदी है। तो ये पहले जो क्या था, बागमती नदी बूढ़ी गंडक की सहायक थी, लेकिन अब क्या है, कोसी नदी की सहायक नदी है।
बागमती नदी का अपवाह क्षेत्र कहाँ है? मुजफ्फरपुर, दरभंगा एवं समस्तीपुर। बागमती नदी का अपवाह क्षेत्र कहाँ हो गया? मुजफ्फरपुर, दरभंगा एवं समस्तीपुर। बागमती नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन है गया? ललबकिया एवं लखनदेई है। बागमती नदी की सहायक नदी कौन कौन हो गया? ललबकिया एवं लखनदेई। बागमती नदी बाढ़ के दिनों में अपना मार्ग बदल लेती है, जिस प्रकार कोसी बदल लेती है। बागमती नदी अपना प्रवाह पथ बदलने के साथ ही भयंकर बाढ़ों के लिए ये भी कुख्यात है, कोसी की तरह। ये भी हर साल लगभग बिहार में बाढ़ आती है इससे। कोसी परियोजना के अंतर्गत बागमती नदी को भी नियंत्रित कर उसके साथ पुल और नए बाँध बना दिए गए हैं। जिस तरह कोसी परियोजना के अंतर्गत ही इसको भी किया गया है, पुल और नया बाँध बनाया गया बागमती नदी को नियंत्रित करने के लिए। कमला नदी का अपवाह क्षेत्र कहाँ है? कमला नदी का अपवाह क्षेत्र दरभंगा है। कमला गंगा इंटरसिटी भी चलती है पटना से दरभंगा की ओर। तो कमला नदी भी बाढ़ एवं मार्ग परिवर्तन, ये भी नदी है जो कि कम बाढ़ एवं मार्ग परिवर्तन के लिए विख्यात है। कोसी नदी को नेपाल में क्या किस नाम से जाना है जाता है? तो सप्तकोशी। कोसी नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? सप्तकोशी नदी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि सात नदियों की धाराओं के मिलने से बनी। क्यों सप्तकोशी कहा जाता है? क्योंकि यह सात नदियों के धाराओं से मिलने से बनी है। कोसी नदी की सात धाराएँ कौन कौन सी है? इंद्रावती, रनकोसी, त्रामकोसी, लिच्छू कोसी, दूध कोसी, अरुण कोसी और तुमोरो कोसी। तो कोसी नदी की सात धाराएँ कौन कौन है? इंद्रावती, रनकोसी, त्रामकोसी, लिच्छू कोसी, दूध कोसी, अरुण कोसी और तुमारो कोसी। त्रिवेणी नामक स्थान पर कोसी नदी के साथ धाराएँ मिलकर कौशिक कहलाती है। त्रिवेणी नामक स्थान पर कोसी नदी के साथ धाराएँ मिलकर क्या कहलाती है? ये कौशिक कहलाती है। कोसी नदी अपना मार्ग परिवर्तन करने के लिए बहुत विख्यात है। 200 वर्षों में यह 150 किलोमीटर पश्चिम की ओर खिसक गई है। ये 200 वर्षों में कितना खिसक गई है पश्चिम की ओर? 150 किलोमीटर। वर्तमान में कोसी लंबाई, कोसी की लंबाई कितनी है? 730 किलोमीटर। पूछा जाएगा वर्तमान में कोसी की लंबाई कितनी हो गई है? तो 730 किलोमीटर। यह कहाँ मिलती है बिहार में? गंगा नदी से कुर्सेला के समीप मिलती है। गंगा नदी के कुर्सेला के समीप मिलती है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, सब लोग जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और पूछ भी दिया जाता है। गंगा नदी मिलने से पहले कोसी नदी स्वयं अपना डेल्टा बना, गंगा नदी मिलने से पहले कोसी नदी क्या करती है, वहाँ ढेर सारा जमाव करके डेल्टा बनाती है। बाढ़ से बचने के लिए कोसी परियोजना के अंतर्गत हनुमान नगर बाँध बनाया है। कौन सा बाँध बनाया गया है कोसी परियोजना के अंतर्गत बाढ़ से बचने के लिए? तो हनुमान नगर बाँध बनाया गया।
कोसी नदी से पूर्वी और पश्चिमी कोसी नहरें निकाली गई है। दो प्रकार की नहरें निकाली गई है, पूर्वी और पश्चिमी कोसी नहरें कोसी नदी से निकाली गई है। अब जलप्रपात के बारे में पढ़ते हैं। ककोलत जलप्रपात नवादा जिला में नवादा शहर से 20 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। तो ककोलत जलप्रपात कहाँ है बिहार में? तो नवादा शहर में है। नवादा शहर से कितना दक्षिण में स्थित है? 20 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। ककोलत जलप्रपात कई चरणों में ककोलत पठार से उतरता है। ये क्यों ककोलत जलप्रपात क्या होता है? कई चरणों में ककोलत पठार से उतरता है। ककोलत प्रपात की कुल ऊंचाई कितनी है? सैंतालीस मीटर, परंतु मुख्य प्रपात कितना है? चौबीस मीटर ही ऊंचा है। तो मुख्य प्रपात कितना हो गया? चौबीस मीटर ऊंचा, लेकिन कुल जो ऊंचाई है इसकी कितनी है? सैंतालीस मीटर। दुर्गावती जलप्रपात किस जिला में है? पूछा जा सकता है ये। तो दुर्गावती जलप्रपात कहाँ है? रोहतास जिला में है। दुर्गावती जलप्रपात दुर्गावती नदी पर स्थित है। दुर्गावती जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? दुर्गावती नदी पर स्थित है। दुर्गावती जलप्रपात की ऊंचाई कितना है? नब्बे मीटर है। तो ककोलत से ये ज़्यादा है क्योंकि इसका सैंतालीस मीटर है और इसका क्या है? नब्बे मीटर है दुर्गावती जलप्रपात। दुर्गावती जलप्रपात किस कहाँ गिरता है? खादर कोह में गिरता है। दुर्गावती जलप्रपात कहाँ गिरता है? खादर कोह में गिरता है। सुखलहरी जलप्रपात उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा जलप्रपात है जो कि उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है, तो ये हो इसका क्या नाम है? सुखलहरी जलप्रपात। सुखलहरी जलप्रपात के पास कन्हर नदी लगभग सौ फीट ऊंचाई से गिरती है। सुखलहरी जलप्रपात के पास कन्हर नदी लगभग कितना ऊंचाई से इस पर गिरती है? सौ फीट की ऊंचाई से गिरती है। तमासीन जलप्रपात प्रकृति की न्यारी, मनोहारी एवं सुरम्य घाटियों के बीच एक बड़ा आकर्षक जलप्रपात है। क्या है तमासीन जलप्रपात? प्रकृति के लिए बहुत मनोहारी सुरम्य घाटियों के बीच एक बड़ा आकर्षक जलप्रपात है। तमासीन जलप्रपात के पास मुहाने नदी की धारा, महाने नदी जो है की धारा पचास फीट की ऊंचाई से गिरती। तमासीन जलप्रपात के पास क्या होती है? महाने नदी की धारा पचास फीट की ऊंचाई से गिरती है। गट सिंधु जलप्रपात, मालूदह जलप्रपात, केरीदह जलप्रपात, गोवा जलप्रपात आदि बिहार के अन्य जलप्रपात हैं। और कौन कौन है? गट सिंधु जलप्रपात, मालूदह जलप्रपात, केरीदह जलप्रपात, गोवा जलप्रपात। गोवा जलप्रपात पूछ सकता है परीक्षा में, तो इससे आदमी को गड़बड़ा जाएगा कि ये बिहार में नहीं है, लेकिन ये बिहार में है। अब जलकुंड क्या है? गर्म जलकुंड के जलों में यथेष्ट मात्रा में खनिज लवण, गंधक आदि मिले रहते हैं। गर्म जलकुंड में क्या है?
जल में क्या रहता है? खनिज, लवण, गंधक आदि में, जिनसे यह त्वचा के रोग के उपचार में लाभदायक होता है। गंधक उंधक से त्वचा के उपचार के रोग में लाभदायक है। बिहार कैसा जलवायु क्षेत्र? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको एकदम नोट कर ले। बिहार उष्ण कटिबंध उष्ण मानसूनी जलवायु क्षेत्र में स्थित है। तो बिहार क्या है? उष्ण मानसूनी जलवायु क्षेत्र में स्थित है। बिहार के पूर्वोत्तर भाग में कितनी वर्षा होती है? 200 सेंटीमीटर, जबकि पश्चिम उत्तर भाग में कितना होती है? 100 सेंटीमीटर से भी कम होती है। तो पूर्वोत्तर भाग में कितना हो गई? 200 सेंटीमीटर वर्षा, और पश्चिमी उत्तरी भाग में 100 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। सबसे गर्म स्थान वाला जिला कौन सा कहलाएगा? तो गया हो जाएगा। बिहार में ग्रीष्म ऋतु में कितना तापमान रहता है? औसत बत्तीस डिग्री सेल्सियस रहता है। बिहार में ग्रीष्म ऋतु में क्या होती है? धूल भरी आंधी चलती जिसे लू कहा जाता है। जो धूल भरी आंधी चलती जिससे लू, लू से बहुत आदमी मरते हैं। बिहार में मानसूनी वर्षा बंगाल की खाड़ी से होती है। तो बिहार में मानसूनी वर्षा कहाँ से होगी? बंगाल की खाड़ी से होती है। बिहार राज्य के पूर्वी भाग में मानसून कब पहुँचता है? लगभग सात जून को, तथा पश्चिमी भाग में पंद्रह जून को। मतलब मानसून है जो कि सात जून को पहुंचेगा कहाँ? पूर्वी भाग में, पश्चिमी भाग में पंद्रह जून को। बिहार में औसत वार्षिक वर्षा कितना होता है? एक सौ बारह सेंटीमीटर। ये आपको कहीं कहीं डाटा अलग अलग भी मिलेगा, लेकिन बिहार की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? एक सौ बारह सेंटीमीटर। बिहार में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? किशनगंज में होती है। तो बिहार में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? किशनगंज में। बिहार में सबसे कम वर्षा औरंगाबाद में होती है 95 सेंटीमीटर तथा गया में छियानवे सेंटीमीटर। बिहार में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? औरंगाबाद में है और तथा गया में, दोनों जगह में होती है यह, लेकिन सबसे कम हो जाएगी पंचानवे सेंटीमीटर, उसके बाद गया में छियानवे सेंटीमीटर। बिहार में ग्रीष्म ऋतु का औसत तापमान कितना हो गया? बत्तीस सेंटीमीटर, ये तो बताए ही थे। हम्म, जनवरी माह में बिहार में सर्वाधिक ठंडा, किस माह में सर्वाधिक ठंडा पड़ता है बिहार में? तो यह हो जाएगा जनवरी माह में। इन दिनों मैदानी भागों का औसत तापमान कितना रहता है? साढ़े सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड से अठारह डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो जनवरी में कितना रहता है तापमान? साढ़े सत्रह से अठारह डिग्री सेंटीग्रेड। बिहार में नॉर्वेस्टर या चक्रवाती तूफान कौन से महीने में आता है? मई या जून महीने में आता है। तो नॉर्वेस्टर या चक्रवाती तूफान किस महीने में आता है बिहार में? तो मई जून में, जिससे पूर्वी बिहार में अधिक वर्षा होती है। पूर्वी बिहार में अधिक वर्षा होती है, इसी इसलिए इसको काल वैशाखी भी कहते हैं। तो मई जून में जो नॉर्वेस्टर या चक्रवाती तूफान आता है उसको क्या कहते हैं? काल वैशाखी भी कहते हैं। बिहार की जलवायु मानसूनी है और वनस्पति का मुख्य निर्धारक कौन है? जलवायु है।
तो ये हो गए बिहार के बारे में जानकारी, नदियाँ और जलप्रपात। इसके साथ आपको मौसम की भी जानकारी मिल गई। तो कृपया इस अगर आपको पसंद आया तो लाइक्स करें, सब्सक्राइब करें, नए सब्सक्राइबर हैं तो। और अगर सुझाव या शिकायत हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।